इल्लाय रख्मार रोहीम, अस्सलाम उलेकिम डिया स्टुएंट्स, तो आज हमारे पास चैप्टर शिक्स का लेक्शन नमबर टू, आर्टिकल हमारे पास है टर्मिनल विलासिटी, और इसे के साथ साथ हम इसमें बात करेंगे फुल्वर्ड फ्लो की भी, तो चलिए पास के एक्शन में टर्मिनल विलासिटी होती क्या है, दा मैक्सिमम एंड कॉंस्टेंट विलासिटी, अटेंड बाइ ट्रॉपलेट, वेन इट इस फाल, वोर्टिकली डाउनवर्ड, इस काल्ड टर्मिनल विलासिट, डिया स्टुर्स के कहने का मतलब ही है, कि जब भी करता है नीचे की तरफ, अब आपको पता है कि वो फ्लूर्ड के अंदर मूव कर रहा है, फ्लूर्ड कौन सा, यह नमारे पास है, अब उसके उपर फोर्स अच्ट करेगी, अब जैसे जैसे वो नीचे की तरफ मूव करेगा, उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे स्पीड बढ़ेगी, तो हमें स्टोक सला से पता है, फ्लूर्ड लिंक में होता है, हमारे पास वी के साथ, तो होगा क्या, उसके उपर ड्रैक फोर्स आश्टा आश्टा बढ़ती जाएगी, अब होगा क्या, एक टाइम ऐसा आएगा, कि जिस वक्त उसके उपर लगने वाल ड्रैक फोर्स ये दोनों फोर्स इकवरी मैगनिचूट बढ़ा पॉसिटीने डिरेक्शन, अब जो नेट इस फोर्स इसको पर एक्ट कर रही होगी, इस ट्रोपलेड के उपर वो क्यों हो जाएगी, वो जीरो हो जाएगी, जब इसके उपर जीरो हो जाएगी, तो होगा क् पिर यूनिफॉर्म विलास्टी अटेंड कर लेगा और जब यूनिफॉर्म विलास्टी अटेंड करेगा डेस्टूर्ण तो किस में आ जाएगा एकुलिब्रियम में आ जाएगा इसी की बेस तीन एक्जैम्पल आप देख सकते हो चाता प्रादर्स मतलब जो पराशूटर्स मारे पास होते हैं जो परागलाइडिंग करते हैं वो क्या करते हैं पराशूट की मसे ऊपर छलांग लगाते हैं तो यही टर्मिनल विलास्टी को ही क्या कर लेते हैं गेन कर लेते हैं मतलब यूनिफॉर्म विलास्टी को गेन कर लेते हैं जब वो य gravity अब जैसे यह आइस्था आइस्था ऊपर से नीचे की तरफ आएगा तो होगा क्या? इसकी speed बढ़ती है गी अब जैसे जैसे speed बढ़ेगी तो इसको उपर लगने वाली opposite direction में जो drag force है यह भी क्या होती है की? बढ़ती जाएगी तो अगर मैं calculate करना चाहूंगा इसको पर net force कितनी एक्ट कर रही है तो मैं लिखूंगा net force is equal to weight माइने से drag force अब weight में drag force क्यों किया चुकि यह object downward जा रहा है इसका मतलब weight यहाँ पर क्या है object का वो द्यादा है अब हमें बता है drag force की value क्या होती है 6,5,8,R,V,T और weight की वोली क्या होती है mg तो दोनों को value क्या कर दिया substitute कर दिया अब होगा क्या date student कुछ time के बाद इसकी जो drag force को उपर लगने वाली drag force वो equal हो जाएगी इसकी उपर लगने वाली force of gravity के क्यों क्या आइस्ता जैफे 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 इसकी speed बढ़ेगी तो stroke class हमें पता है F क्या होता है drag link में होता है V के साथ within limits तो फिर होगा क्या जैफे एफे इसकी speed बढ़ेगी इसको उपर लगने वाली drag force भी बढ़ती जाएगी जब drag force बढ़ेगी तो एक टाइम इसा हाएगा कि F G equal हो जाएगा F D के तो उस condition के उपर इसको बढ़ने वाली सारे के सारी forces के effect किसके equal हो जाएगा 0 के equal हो जाएगा जब forces के effect 0 के equal हो जाएगा मतलब इसका accession किसके equal हो जुका है 0 के equal मतलब इस object ने uniform velocity ever attain कर ली है तो इसका बढ़ने पर मैं बोल सकता हूँ किसको पर net effect force से क्या हो चुका 0 तो F को फिर मैं 0 substitute कर सकता हूँ कब जब हमारे पास F D equal हो जाएगा F G के तो अब डेस्टोरे मैं क्या लिख सकता हूँ यहां से इस term को मैंने क्या किया उठाकर इदर ले गया और सिदागर के लिख दिया फिर यहां से मैंने क्या किया VT की value को find out कर लिया यहां से VT एक side पर रका और 6 pi eta r को उठाकर दूसरी side पर ले गया और से मैंने नाम दे जिए question है one का अब हमें पता है day student मैंने यहां से अब किया कि मैं मैस निकालने density का फामूला क्या होता है density is equal to mass over a volume आपको यह पता होगा अब density को मैं row से रिप्रेजंट कर देता हूँ mass को m से volume को V से अब यहां से अगर मैं mass निकाल लो तो हमारे पास कियाएगा M is equal to row V अब volume अब चुकर यह ड्रॉपलिट सफियर की फाम में है हमें पता है सफियर का volume किसकी को लोगता है 4 over 3 pi r q तो मैंने यहां पर V की value को substitute कर दिया V यहां पर क्या है day students volume अब इसी question को मैंने put कर दिया equation A के अंदर यह मारे पास क्या थी equation A थी तो जब मैंने M के जिंगे इसको substitute किया तो फिर इसको solve किया pi से pi cancel r से r cancel हो गया फिर मैंने 4 over 3 6 calculate किया तो मेरे पास आगया 2 over 9 साथ में जी के वैसे का वैसे A यहां से r square बचा साथ में rho आया और नीचे हमारे पास आगया eta यह हमारे पास क्या आगया terminal velocity का डियर स्टून हमारे पास से relation आगया कहता है कि this equation showed that v t directly proportioned to a square of the radius of the droplet it means that if radius is double then velocity will increase 4 times इसके कहने का मतलब यह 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 यहां पर direct link कर रहा है कि इसके साथ radius of the droplet के साथ यह तना हम क्या करेंगे तो कहने का मतलब यह dare student कि अगर इस droplet का radius बढ़ता जाएगा तो इसका मतलब यह हुआ उसकी terminal velocity भी क्या होती आएगी बढ़ती आएगी मतलब जितना इसका radius बढ़ेगा तो जाहिर से बात इसको बलगने वाद रैक फोर्स भी बढ़ेगी ट्रैक फोर्स क्यूं बढ़ेगी क्योंकि उस Object की terminal उसको वो Object उतनी वदा स्पीड क्साथ क्या करेगा नीच्चे की तरफ keनी तरह मूव करेगा जितनी वदा स्पीड वो गेन करेगा उतनी कपर ट्रैक फोर्स जयादा एक्ट करेगी कितनी डियक पो ज्यादा एक्ट करेंगे उस लोगा कि उसकी टर्मिनल लॉस्टी होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो यह था हमारा अर्टिकल टर्मिनल लॉस्टी, If every particle dead passes a particular point Move along exactly the same path as followed by particle Which passed dead point earlier देखे तो उस केने का मतलब यह है कि First की जिए हमारे पाइप यह एक पाइप था उसमेंसे पानी फ्लो कर रहा था अब मैं कहता हूँ इसे मैं कुछ पाइप ले ले लेता हूँ खुछ यह अब फर्ज किजिए ये मारे पास सबसे पहला एक ड्रॉपलेट तावा टरका अब अगर पीछे से आने वाला ड्रॉपलेट भी इसी को ही फालो करता हुआ मूव करता जाए और फिर इसके पीछे आने वाला इस इस वाले को अपने आगे वाले को follow करता हुआ आगे move करता जाए तो इस flow को हम क्या बोलते हैं लैंडर flow बोलते हैं मतलब इस fluid की हर layer के अंदर droplets होंगे और वो क्या करेंगे वो अपनी ही जस्ते पर रहते हुए अपने आगे वाले को follow करते हुए आप यह कह सकते हैं यह तरह का मार्च करते हुए जैसे आर्मी के कॉलम्स क्या करते हैं मार्च करते हैं यह दूसरे का दर भगड़ दर नहीं बचाते बिलकि अपनी ही लाइन में रहते हुए अपने आगे वाले सोज़ट को फालो करते हुए मूव करते हैं तो similarly यहाँ पर भी अगर यह डॉबलेट अपनी अपनी लेयर्स के अंदर रहते हुए अपने आगे वाले डॉबलेट को फालो करते हुए आगे के तरफ मूव करते जाएं तो इस फ्लो को हम क्या बोलते हैं इसको हम स्ट्रीम लाइन आ रहे है या फिर लैमिनर फ्लो का नाम यह दिससे आप य इस रेगुलर फ्लो फ्लो फ्लॉट इस काल्ड है स्ट्रीम लाइन फ्लो दूसरे मारे पर एक्जेंपल है टॉबलेट फ्लो की अग्डूर फॉबलेट फ्लो मिसाखत अगर यह पानी आ रहा था मैंने क्या इसके रस्ते में एक हर्ड़र राख दी उससे हुआ क्या पानी की वो जो एक सीक्वंस में जा रहे थे उनका वो सीक्वंस क्या हो गया वो खराब हो गया नेक्स मारे पास है कंडिशन ओफ आइडियल फ्लूइड के लिए कंडिशन क्या होनी चाहिए तो डेस्विशन से पहले कंडिशन मारे पास है नॉन विसकस क्यों की विसकोस्टी क्यों होनी चाहिए जीरो होनी चाहिए उसकी लेज के दर्मियान किसी भी तरह की इंटर्नल फ्रेक्चन नहीं होनी चाहिए नमबर डूं in-compressible मतलब उसे हम compress ना कर सकें मतलब उसके वालियम में किवी तरह कोई change भी ना आए number three steady मतलब उसका flow क्यों होना चाहिए steady होना चाहिए regular होना चाहिए मतलब stream line क्यों होना चाहिए उसका flow होना चाहिए तो यह था day student हमारे आज की article hopefully आपको समझ जाई होगी हमारे चैनल learning people को day student subscribe करना मत भूलिएगा bell icon पर press कर दें तक हमारी हर नहीं आने वाली वीडियो आपको मिल सके और वीडियो को लाइक कीजिए वाद वाद आपने दोस्तों करा शेयर कीजिए और comment section में अपने कीमती comment देना मत भूलिएगा बहुत शक्रिया